हेलो स्टूडेंट्स <clears throat> आज हम देखेंगे त्रिभुज के दो बहुत ही साधारण से प्रश्न जो थेल्स प्रमेय पर आधारित है, इनका हल। थेल्स प्रमेय हमें ये बोलता है, यदि किसी त्रिभुज की दो भुजाएँ आपस में समांतर हो, जैसा कि यहाँ दिया हुआ है डी बराबर समांतर है बी सी के, तो वो अपने आप को एक समान रेशियो में विभाजित करेगी। तो यहाँ पर ऊपर का हिस्सा ए डी बटा डी बी बराबर होगा ए ई बटा ई सी के। यहाँ ए डी का मान एक दशमलव पाँच है, ये तीन है, ये एक है और ई सी का मान हमें ज्ञात करना है। यहाँ से बड़े आसानी से हम देख सकते हैं कि एक दशमलव पाँच जो है <clears throat> उसका डबल तीन है, यानी यदि हम एक दशमलव पाँच को तीन से काट दें तो यहाँ दो आएगा, तो ई सी यहाँ चला जाएगा और दो का तिर्यक गुना इधर हो जाएगा और हमारा मान आ जाएगा ई सी बराबर दो। बहुत ही आसान है। दूसरा प्रश्न भी इसी प्रकार से हम कर सकते हैं। ए डी बटा सात दशमलव दो बराबर एक दशमलव आठ पाँच दशमलव चार। सभी में दशमलव के बाद एक ही अंक है तो हम उसको दशमलव को हटा सकते हैं। ए डी बटा बहत्तर अट्ठारह और यह है चौपन। बहत्तर अठारह के पहाड़े में चौपन तीन बार जाएगा तो ए डी का मान हो जाएगा बहत्तर बटा तीन चौबीस, अतः ए डी का मान आ गया चौबीस सेंटीमीटर। सेंटीमीटर लगाना भूलना नहीं है, बहुत आसान हल है इसका। कोई तीन समरूप आकृतियाँ, इसमें समरूप यानी जिनका रूप समान हो, एक होती है वर्ग, दूसरी होती है वृत्त यानी सर्कल, और तीसरी होती है समबाहु त्रिभुज। इस पर बहुत बार ऑब्जेक्टिव पूछे जाते हैं, इसको आप ध्यान रखें। धन्यवाद।